शुक्रवार को रामनगर में आशा वर्करों ने स्वर्गीय रामदत्त जोशी राजकीय संयुक्त चिकित्सालय में तैनात एक महिला चिकित्सक के खिलाफ मोर्चा खोलते हुए अस्पताल के बाहर जमकर नारेबाजी और प्रदर्शन किया। आशा वर्कर यूनियन की जिलाध्यक्ष कमला बुधानी ने आरोप लगाते हुए कहा कि रामनगर का सरकारी अस्पताल जो कि पीपीपी मोड पर चल रहा है, उन्होंने बताया कि इस अस्पताल में तैनात महिला चिकित्सक द्वारा गर्भवती महिलाओं और आशा वर्करों के साथ अशोभनीय व्यवहार करने के साथ ही उनके सम्मान को ठेस बताई जा रही है। उनका आरोप था कि सरकार द्वारा जिस मकसद से आशा वर्करों की नियुक्ति की गई थी, उसके तहत सभी आशा वर्कर अपना कार्य करने के साथ ही सरकार की योजनाओं का प्रचार प्रसार कर रही हैं। उन्होंने कहा कि महिला चिकित्सक के पास यदि कोई आशा वर्कर किसी गर्भवती महिला के इलाज के लिए भेजती है और किन्हीं कारणों से आशा चिकित्सक के पास नहीं पहुंच पाती हैं तो महिला चिकित्सक द्वारा गर्भवती महिला के साथ अभद्रता करते हुए कहा जाता है कि अपना उपचार और अल्ट्रासाउंड आशा वर्कर से करो, मैं इलाज नहीं करूंगी। इतना ही नहीं, आशा वर्करों ने ये भी आरोप लगाया कि महिला चिकित्सक द्वारा रामनगर में एक प्राइवेट लैब से गर्भवती महिलाओं को अल्ट्रासाउंड जांच कराने के लिए मजबूर किया जा रहा है। यदि ये महिलाएं किसी अन्य और लैब से जांच करा कर ला रही हैं तो चिकित्सक द्वारा उसे रिजेक्ट किया जा रहा है। उनकी समस्या का समाधान नहीं किया गया तो वो प्रदेश के मुख्यमंत्री और स्वास्थ्य मंत्री के दरबार तक इस मामले को लेकर जाएंगी।
मैं कमला बधानी आशा यूनियन की जिलाध्यक्ष बोल रही हूँ। हम लोग जैसा कि सरकार ने आशाओं की नियुक्ति संस्थागत प्रसव के लिए जच्चा बच्चा और बच्चों के लिए आशाओं की नियुक्ति की है, मातृ मृत्यु एवं शिशु मृत्यु दर को कम करने के लिए। हम लोग अपने अपने क्षेत्रों से गर्भवतियों को प्रेरित करके यहाँ तक लाते हैं, हॉस्पिटल तक लाते हैं और उनको समझाते हैं कि चार विजिट होनी ज़रूरी है गर्भवती महिलाओं की। वो यहाँ तक आती हैं। अगर हम किसी पेशेंट के साथ नहीं आ पाते हैं और उसको समझा देते हैं कि तुम जाके महिला चिकित्सक को दिखाओ, अगर वो पेशेंट मैडम से ये कह दे रही कि हमको आशा ने भेजा यहाँ दिखाने के लिए, तो हमारी महिला चिकित्सक डॉक्टर दिव्या जी उनसे ये कह रही हैं कि आप ये पर्चा लेके अपनी आशा के पास जाइए और वही आपका इलाज करेगी, वही आपका अल्ट्रासाउंड कराएगी। तो ये कौन सा तरीका है? हमारी मांग ये है कि आशाओं के मान सम्मान पर इससे हमारे कार्य प्रणाली पर असर पड़ा है। उनके ऐसा कहने से अगली बार वो पेशेंट यहाँ आने में कतरा रहा है, वो नहीं आ रहा है यहाँ। वो कह रही वो महिला डॉक्टर तो हमारा पर्चा फेंक देती है। उपचार दिया जा रहा है, अल्ट्रासाउंड यहाँ भी हो रहे हैं, जांचें भी हो रही हैं, लेकिन किसी की अगर ज़रूरत हो रही है उसको बाहर से अल्ट्रासाउंड करना है तो उसको केवल एक पैथोलॉजी लैब के लिए फोर्स किया जा रहा है।
किसी का नाम लेके कि वहाँ से करा के लाओ। अगर पेशेंट अपनी मर्जी से किसी अन्य लैब से करा के ला रहा है तो उसकी रिपोर्ट फेंक दी जा रही है, रिजेक्ट। ये मैंने नहीं कहा वहाँ से करा। हम आगे आंदोलन करेंगे, हम स्वास्थ्य मंत्री और मुख्यमंत्री जी तक भी अपनी मांगों को लेकर जाएंगे।
वहीं मामले में चिकित्सालय के सीएमएस डॉक्टर चंद्रा पंत ने बताया कि अस्पताल में अल्ट्रासाउंड और सभी जांच हो रही हैं। अगर ये जांच और अल्ट्रासाउंड प्राइवेट कराया जा रहा है तो गंभीर मामला है। इस बारे में उच्च अधिकारियों को अवगत कराने के साथ ही नियम अनुसार कार्रवाई की जाएगी।
देखिए, हमारे हॉस्पिटल में, हॉस्पिटल जो कि पीपीपी मोड में चलता है, उसके अंदर ही लैब भी मौजूद है और अल्ट्रासाउंड भी होते हैं, अल्ट्रासाउंड के डॉक्टर भी हैं। तो जो भी जांचें हैं, जो भी अल्ट्रासाउंड है, वो अस्पताल के अंदर ही होने चाहिए, बाहर जाने का कोई मतलब नहीं है। इस बारे में मैं पहले पता करती हूँ कि ऐसा क्यों है और है तो उनके खिलाफ आगे लिखा जाए।
अस्पताल प्रशासन होश में आओ, महिला चिकित्सक होश में आओ, महिला चिकित्सक होश में आओ, आशाओं का शोषण बंद करो, आशाओं को मान दो, मान दो सम्मान दो, होश में तुमको आना होगा, होश में तुमको, होश में तुम।